नमस्कार दोस्तों, आज हम लोग अध्ययन करेंगे जलोढ़ मिट्टी किसे कहते हैं या क्या होते हैं। तो नदियों द्वारा लाई गई मिट्टी को जलोढ़ मिट्टी कहते हैं। जैसे जब नदी बहता है तो उससे यानी जो नदी बहा कर ही जो मिट्टी लाता है और किनारे लाकर यानी जमा कर देता है तो उसे ही जलोढ़ मिट्टी कहते हैं। इस मिट्टी में पोटास की बहुलता होती है, लेकिन नाइट्रोजन, फास्फोरस एवं ह्यूमस की कमी होती है इसमें। यानी पोटास की मात्रा तो ज़्यादा होगी, नाइट्रोजन, फास्फोरस और ह्यूमस की कमी होगी। फिर जो है यह मिट्टी भारत के लगभग 22% क्षेत्रफल पर पाई जाती है। यह दो प्रकार की मिट्टी होती है, एक बांगर और एक खादर। तो आप लोग यहाँ से बांगर और खादर के बारे में भी समझ सकते हैं कि बांगर क्या होता है और खादर। तो बांगर, तो पुराने जलोढ़ मिट्टी को बांगर तथा नई जलोढ़ मिट्टी को खादर कहा जाता है। यानी जो पुराना जलोढ़ मिट्टी यानी पुराना जो मिट्टी होता है वह बांगर मिट्टी कहलाएगा और जो नई जलोढ़ मिट्टी होता है उसे खादर कहते हैं। जलोढ़ मिट्टी उर्वरता के दृष्टिकोण से काफ़ी अच्छी मानी जाती है। इसमें धान, गेहूं, मक्का, तिलहन, दलहन आदि, आलू आदि फसलें उगाई जाती हैं।